नमस्कार, आज हम भारतीय काव्यशास्त्र पर बात करेंगे। भारतीय काव्यशास्त्र में तीन महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, काव्य लक्षण, काव्य हेतु और काव्य प्रयोजन। इसके अलावा भारतीय काव्यशास्त्र में अनेक संप्रदायों का विकास हुआ है। उनमें से छह संप्रदाय महत्वपूर्ण हैं, जो हैं अलंकार संप्रदाय, रस संप्रदाय, रीति संप्रदाय, ध्वनि संप्रदाय, वक्रोक्ति संप्रदाय, औचित्य संप्रदाय। दस बिंदुओं के आधार पर आप भारतीय काव्यशास्त्र को समग्र रूप से समझ सकते हैं। आज हम काव्य लक्षण की बात करेंगे। काव्य लक्षण से हमारा अभिप्राय है वे लक्षण जिनकी उपस्थिति से कोई रचना काव्य कहलाती है। संस्कृत काव्यशास्त्र में काव्य के स्वरूप पर पर्याप्त विचार विमर्श हुआ है, जिससे विभिन्न काव्य संप्रदायों का विकास हुआ और काव्य के प्रमुख तत्वों की चर्चा करते हुए काव्य लक्षण निर्धारित करने का प्रयास किया गया। लेकिन विद्वानों में मतभेद होने के कारण काव्य की कोई सर्वमान्य परिभाषा प्रस्तुत नहीं हो पाई। आचार्यों ने अपने अपने विचारों को प्रमुखता देते हुए जो काव्य लक्षण निर्धारित किए हैं, वे सर्वमान्य नहीं कहे जा सकते। आज की वीडियो में हम काल क्रमानुसार संस्कृत आचार्यों, रीतिकालीन आचार्य कवियों और आधुनिक हिंदी आलोचकों द्वारा निर्दिष्ट काव्य लक्षणों को प्रस्तुत करेंगे। इसके बाद अंग्रेजी के प्रमुख समीक्षकों द्वारा दी गई काव्य परिभाषाओं को जानना भी हमारे लिए आवश्यक है, इसलिए हम उस पर भी चर्चा करेंगे। आइए सबसे पहले बात करते हैं संस्कृत आचार्यों के द्वारा दी गई परिभाषाओं पर। संस्कृत काव्य शास्त्र में सर्वप्रथम आचार्य भरत मुनि ने अपनी रचना नाट्य शास्त्र में नाटक के तत्वों को बताया है। उनके अनुसार नाटक देखने वालों के लिए शुभ काव्य वह होता है जिसकी रचना कोमल और ललित शब्दों में की गई हो, जिसमें शब्द और अर्थ अत्यधिक गूढ़ न हो, जनसाधारण आसानी से समझ ले, तर्क संगत हो, जिसमें नृत्य की योजना की जा सकती हो, भिन्न भिन्न प्रकार के रस स्वीकार किए जा सकते हों और कथानक संधियों का पूर्ण निर्वाह किया गया हो। वस्तुतः भरत मुनि ने यह परिभाषा नाटक को लक्षित करके दी है, इसलिए इसे काव्य के लक्षण नहीं कहा जा सकता। अग्नि पुराण के अनुसार संक्षेपवाद, वाक्य, मिष्ठार्थ, व्यवच्छिन्ना पदावली, अर्थात काव्य उसे कहते हैं जिसमें अभीष्ट अर्थ को संक्षिप्त में कहा गया हो, जिसकी पदावली अविच्छिन्न हो, जिसमें अलंकार और गुण हो और वह दोषों से रहित हो। लेकिन गुण रस के धर्म हैं, शब्दार्थ के नहीं। गुण शब्द से क्या अभिप्राय है, अर्थात कौन से गुण काव्य में होने चाहिए, इस बारे में मतभेद है तथा इस परिभाषा के अनुसार काव्य का लक्षण दोष रहित माना है, परंतु यह असंभव है क्योंकि मनुष्य स्वयं गलतियों का पुतला है, वह दोष रहित काव्य की रचना कैसे कर सकता है? दोष इतने सूक्ष्म और व्यापक होते हैं कि कवि के सावधान रहने पर भी उसकी रचनाओं में दोष आ ही जाते हैं। जब दोषहीन काव्य होता ही नहीं, तब दोषहीनता को काव्य लक्षणों में स्थान देना कहाँ तक उचित है? दोषों के आ जाने से काव्य के सौंदर्य में व्याघात तो उत्पन्न हो जाता है, लेकिन उसका काव्यत्व नष्ट नहीं होता। इसलिए अग्नि पुराण में दी गई काव्य की परिभाषा को भी पूर्ण नहीं माना जा सकता है। इसके बाद अगली परिभाषा आचार्य भामह की है। भामह के अनुसार शब्दार्थो सहितो काव्यम, अर्थात शब्द और अर्थ के सहित भाव को काव्य कहते हैं। लेकिन इस परिभाषा में भी अतिव्याप्ति दोष मौजूद है। इसके अनुसार तो प्रत्येक सार्थक रचना काव्य स्वीकृत की जा सकती है। रुद्रट के अनुसार ननु शब्दार्थो काव्यम, यह लक्षण भी अतिव्याप्ति दोष से ग्रसित है। आचार्य कुंतक के अनुसार शब्दार्थो सहितो वक्र कवि व्यापार शालिनी बंदे व्यवस्थितो काव्यम तदिदाह्लाद कारिणी, अर्थात आह्लाद कारक कवि व्यापार से युक्त रचना को व्यवस्थित कर्म के साथ शब्द और अर्थ का संयुक्त रूप काव्य कहलाता है, जो हृदय को आनंदित कर सके। लेकिन जो काव्य हृदय को रोमांचित न कर सके तो क्या हम उसे काव्य नहीं मानेंगे? इसलिए इस परिभाषा को भी काव्य की पूर्ण परिभाषा स्वीकार नहीं किया जा सकता। आचार्य कुंतक के बाद आचार्य मम्मट ने भी काव्य की परिभाषा देने का प्रयास किया है। मम्मट के अनुसार तद दोषो शब्दार्थो सगुणम अलंकृति पुनः क्वापि, अर्थात दोष रहित हो, शब्द अर्थ से युक्त हो, गुण सहित हो, कहीं कहीं पर अलंकृत हो, वह काव्य कहलाता है। इनकी परिभाषा के अनुसार काव्य का मुख्य लक्षण है अर्थ और गुण लक्षण अलंकार है। मम्मट के अनुसार गुण तो काव्य में प्राण प्रतिष्ठा करते हैं और अलंकार इस शरीर की शोभा बढ़ाते हैं, लेकिन मम्मट द्वारा दी गई इस परिभाषा में सबसे पहले अदोष वाली बात पर आपत्ति है, क्योंकि मानव ही अपने आप में दोष से रहित नहीं है, तब उसके द्वारा कृत रचना दोषों से रहित कैसे हो सकती है? इसलिए अदोष शब्द पर प्रश्न चिन्ह लग जाता है। काव्य लक्षणों के बारे में अगला विचार है आचार्य विश्वनाथ का। ये आचार्य रसवादी संप्रदाय से संबंधित हैं। इन्होंने अपने पूर्ववर्ती सभी आचार्यों के काव्य संबंधी लक्षणों पर विवेचन करने के उपरांत अपना लक्षण देते हुए कहा, वाक्य रसात्मक काव्यम, अर्थात रसमय वाक्य ही काव्य है। इस परिभाषा में रस शब्द का प्रयोग व्यापक अर्थों में किया गया है, जैसे रस शब्द से रस, रसाभास, रसाभाव, भाव उदय, भाव सबलता, भाव शांति आदि को भी ग्रहण किया जा सकता है। विश्वनाथ के अनुसार रस तथा उसकी परिधि में आने वाले अनेक अवयवों से संबंधित वाक्य को ही काव्य कहते हैं। इनके द्वारा रस शब्द का उल्लेख किया गया है, वही इस परिभाषा को कुछ पूर्ण बनाने में सहयोग करता है। पंडित जगन्नाथ के अनुसार रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम, अर्थात रमणीय अर्थ का प्रतिपादन करने वाले वाक्य को काव्य कहते हैं। इस परिभाषा का अभिप्राय यह है कि वह शब्द लोकोत्तर अर्थात अलौकिक आनंद की वृद्धि करे, वही काव्य है। यहाँ रमणीयार्थ शब्द की व्याख्या करना ज़रूरी है। इन्होंने स्वयं इस शब्द की व्याख्या करते हुए लिखा है कि जिसके द्वारा ज्ञान से लोकोत्तर अर्थात अलौकिक आनंद की प्राप्ति होती हो, वह अर्थ रमणीय है। लेकिन यह परिभाषा भी दोषों से रहित नहीं है। इसमें रमणीय शब्द पर अतिव्याप्ति दोष का आरोप कर दिया गया है। इन सभी परिभाषाओं पर दृष्टिपात करने से स्पष्ट हो जाता है कि काव्य की परिभाषा देते समय आचार्यों के समक्ष दो दृष्टिकोण रहे हैं। एक तो काव्य का शरीर और दूसरा काव्य की आत्मा। काव्य के शरीर का निरूपण करने के लिए किसी ने रस पर बल दिया है तो किसी ने अर्थ पर, किसी ने शब्द और अर्थ दोनों पर ही बल दिया है। इस प्रकार काव्य की आत्मा भी विभिन्न आचार्यों ने विभिन्न प्रकार से स्वीकार की है, लेकिन इतना सब कुछ होते हुए भी यद्यपि एक मत पर नहीं पहुँचा जा सकता, परंतु फिर भी पंडित जगन्नाथ की परिभाषा मौलिक तथा काव्य की आत्मा के निकट दिखाई पड़ती है। संस्कृत आचार्यों की परिभाषाओं पर बात करने के बाद अब हम हिंदी आचार्यों द्वारा निर्दिष्ट काव्य लक्षणों की बात करेंगे। हिंदी आचार्यों में रीतिकालीन आचार्य और आधुनिक कालीन आलोचक शामिल हैं। रीतिकालीन आचार्य, इन्होंने संस्कृत आचार्यों का अनुकरण करते हुए अपनी परिभाषा दी है। केशव के अनुसार यद्यपि सुजाति सुलक्षणी सुवास सरस सवृत भूषण बिनु न विराजही कविता वनिता मित। इन्होंने दोष रहित अलंकार सहित और रसमयी रचना को ही काव्य माना है। रीतिकालीन आचार्य चिंतामणि के अनुसार सगुण अलंकारन सहित दोष रहित जो होई, शब्द अर्थ ताको कवित कहत विबुद्ध सब कोई। केशव का ही अनुकरण करते हुए कहा कि काव्य वही है जो दोष रहित हो, गुणों से युक्त हो और जिसमें अलंकारों का साथ लिया गया हो और साथ ही अर्थ भी विद्यमान हो, वही काव्य है। आचार्य कवि देव के अनुसार शब्द जीव तिही अर्थ मन रसमत सुजस शरीर, चलत वही जुग छंद गति, अलंकार गंभीर। अर्थात शब्द जीव है, अर्थ मन है तथा रस युक्त सुयश उसका शरीर है। दोनों प्रकार के छंद उसकी गति हैं तथा अलंकार गंभीरता के व्यंजक हैं। इस प्रकार रीतिकालीन आचार्यों ने संस्कृत काव्यशास्त्र के अनुसार अनेक काव्य लक्षण प्रस्तुत किए हैं। अतः उनमें मौलिकता का अभाव है, उनके काव्य लक्षणों में कुछ भी नयापन नहीं है। उन्होंने संस्कृत में कही हुई बातों को अपनी भाषा ब्रज में लिख दिया है। अब हम बात करते हैं आधुनिक हिंदी विद्वानों की। आधुनिक काल में जिन हिंदी समीक्षकों या आलोचकों ने काव्य पर मौलिक ढंग से विचार किया, इनमें प्रमुख हैं आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, बाबू श्याम सुंदर दास, बाबू गुलाब राय, महादेवी वर्मा, धूमिल आदि। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने कहा, कविता प्रभावशाली रचना है जो पाठक या श्रोता के मन पर आनंदमय प्रभाव डालती है। एक अन्य स्थान पर वे पुनः लिखते हैं, सादगी, असलियत और जोश आदि ये तीनों गुण कविता में हो तो क्या कहना, परंतु अच्छी कविता में केवल जोश रहता है, सादगी और असलियत नहीं। परंतु बिना असलियत के जोश का होना बहुत कठिन है। अतएव कवि को असलियत का सबसे अधिक ध्यान रखना चाहिए। असलियत से उनका अभिप्राय मौलिकता से है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार जिस प्रकार आत्मा की मुक्तावस्था ज्ञान दशा कहलाती है, उसी प्रकार हृदय की मुक्तावस्था रस दशा कहलाती है। हृदय की इसी मुक्ति साधना के लिए मनुष्य की वाणी जो शब्द विधान करती आई है, उसे कविता कहते हैं। इस परिभाषा से स्पष्ट है, शुक्ल जी काव्य में रागात्मक तत्व, रसात्मकता और भावात्मकता को प्रधानता देते हैं। वे चमत्कार पक्ष को काव्य लक्षण के अंतर्गत महत्व नहीं देते। इस परिभाषा में रस का आग्रह अधिक है। अलंकार, उक्ति वैचित्र्य आदि का समावेश इसमें नहीं हो पाया है। अतः यह परिभाषा संकीर्ण हो गई है और केवल रसवाद का ही पोषण करती है। बाबू श्याम सुंदर दास के अनुसार हम किसी पुस्तक को साहित्य या काव्य की संज्ञा तभी दे सकते हैं अगर वह कला के उद्देश्यों को पूरी करती है। महादेवी वर्मा के अनुसार कविता कवि विशेष की भावनाओं का चित्रण है और वह चित्रण इतना ठीक है कि उसमें वैसी ही भावनाएँ किसी दूसरे के हृदय में आविर्भूत होती हैं। पंत के अनुसार कविता हमारे परिपूर्ण क्षणों की वाणी है। बाबू गुलाब राय के अनुसार काव्य संसार के प्रति कवि की भाव प्रधान मानसिक प्रतिक्रियाओं की श्रेय को प्रेय देने वाली अभिव्यक्ति है। इस परिभाषा में अनुभूति पक्ष या भाव प्रधानता को ही काव्य का मूल आधार माना गया है। यद्यपि कला पक्ष की इसमें उपेक्षा नहीं है, क्योंकि प्रेय शब्द कला पक्ष की ओर इंगित करता है। हिंदी के अन्य विद्वानों ने भी ने भी काव्य की परिभाषाएँ दी हैं। इस संबंध में कवि धुमिल का कथन है, कविता शब्द की अदालत में मुजरिम के कटघरे में खड़े होकर बेकसूर आदमी का हलफनामा है। इस प्रकार हम देखते हैं कि संस्कृत के आचार्यों से लेकर हिंदी के आधुनिक विद्वानों ने काव्य के विभिन्न लक्षण बताए हैं। प्रत्येक आलोचक ने अपने ही ढंग से काव्य की परिभाषा देने का प्रयास किया है। अब बात करते हैं पाश्चात्य विद्वानों द्वारा निर्दिष्ट काव्य लक्षणों की। पाश्चात्य आलोचकों ने काव्य के जो लक्षण बताए हैं, उनमें कुछ भाव पक्ष को प्रधानता देकर चले हैं तो कुछ कला पक्ष को। इन समीक्षकों में कुछ विद्वानों द्वारा निर्दिष्ट काव्य लक्षण इस प्रकार हैं। मैथ्यू अर्नाल्ड के अनुसार poetry at bottom is the criticism of life, अर्थात कविता अपने मूल रूप में जीवन की आलोचना है। इस परिभाषा में काव्य का लक्षण निर्दिष्ट नहीं होता, पर इतना ज़रूर कहा जा सकता है कि कविता का जीवन से गहरा संबंध है। कोलरिज के अनुसार poetry is the best word in their best order, अर्थात सर्वोत्तम व्यवस्था में सर्वोत्तम शब्द ही कविता है। इस परिभाषा में काव्य के अभिव्यक्ति पक्ष अर्थात कला पक्ष को ही प्रधानता दी गई है। शैले के अनुसार our sweetest songs are those that tells of saddest story, अर्थात हमारे मीठे गान वही हैं जो हमारी दुख भरी गाथा कहते हैं। उपयुक्त परिभाषाओं के आधार पर हम इस निष्कर्ष पर पहुँचे हैं कि काव्य की सर्वमान्य परिभाषा देना कठिन है, क्योंकि कविता प्रत्येक काल में अपना रूप बदलती है। विद्वानों ने अपने अपने ढंग से काव्य की परिभाषाएँ दी हैं, लेकिन इन परिभाषाओं के आधार पर आधुनिक काल की नई कविता खरी नहीं उतरती। इसके लिए अपने युग के अनुसार काव्य की नई परिभाषा होनी चाहिए। फिर भी काव्य लक्षणों में मानवीय अनुभूति, भाषा द्वारा उसकी अभिव्यक्ति तथा अभिव्यक्ति में कलात्मकता जैसे सामान्य लक्षणों का समावेश आवश्यक है। अतः इन लक्षणों के आधार पर हम कह सकते हैं कि मानवीय अनुभूतियों की भाषा के माध्यम से की गई रसात्मक एवं कलात्मक अभिव्यक्ति ही कविता है। इस प्रकार आज आपने काव्य लक्षणों के बारे में जाना। अगले वीडियो में हम काव्य हेतु और काव्य प्रयोजन की बात करेंगे। हिंदी साहित्य और भाषा से जुड़े वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करके जरूर बताएँ। धन्यवाद।